हेलो, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए पहाड़ी चित्रकला से संबंधित ये दूसरा वीडियो लेके आया हूँ। इसके पहले हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर थर्टी टू तक फर्स्ट वीडियो में बताया था, जो कि पहाड़ी चित्रकला से संबंधित ये वीडियो UP TGT PGT कला से संबंधित जो भी एग्जाम है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों फर्स्ट वीडियो में हमने एक क्वेश्चन आपको बताया था, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन था, नैन सुख किस शैली का चित्रकार था। तो यहाँ पे दोस्तों गलती हो गया था, वहाँ पे हमने आपको बसोहली बताया था, लेकिन नैन सुख जो है ये गुलेर शैली का प्रमुख चित्रकार है। तो राइट आंसर आप ए सही कर लीजिए, नैन सुख किस शैली का चित्रकार है? गुलेर शैली का। Question number thirty three, question number thirty three, Maharaja Sansar Chand द्वारा किस शैली को संरक्षण मिला? तो महाराजा संसार चंद द्वारा जो है कांगड़ा शैली को संरक्षण मिला था, कांगड़ा। लेकिन कांगड़ा शैली का दूसरा नाम क्या है? पहाड़ी शैली। तो यहाँ पे राइट आंसर सी हो जाएगा। Question number thirty four, Kangra चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? तो कांगड़ा शैली के प्रमुख चित्रकार जो हैं कुशन लाल हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। एक और है परखू, कुशन लाल और परखू, ये दो चित्रकार बहुत ही फेमस है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, शिकारे के साथ महिला किस शैली का चित्र है? तो ये बसोहली शैली का चित्र है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो right answer B. Question number thirty six, Basohli क्षेत्र आज किस राज्य के अंतर्गत आता है? तो ये कुमाऊं गढ़वाल के अंतर्गत आता है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, गुलेर शैली के लगभग कितने चित्र प्राप्त हैं जो रामायण पर आधारित हैं? तो इसका जो राइट आंसर वो है डी, चौदह। गुलेर शैली के लगभग चौदह चित्र प्राप्त हैं जो रामायण पर आधारित हैं। Question number thirty eight, Kangra शैली में कितने प्रकार की नायिकाएं होती हैं? कांगड़ा शैली में कितने प्रकार की नायिकाएं होती हैं? तो तीन प्रकार की, काफी इंपॉर्टेंट है ये। Question number thirty nine, Basohli के चित्र किस संग्रहालय में सुरक्षित हैं? तो ये पंजाब संग्रहालय में सुरक्षित है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, पहाड़ी चित्रों का निर्माण कब से प्रारंभ हुआ? तो पहाड़ी चित्रों का निर्माण जो है अठारहवीं शताब्दी से शुरू हुआ। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, चंबा की रेखाएं किस रंग से बनाई गई हैं? तो ये लाल और काला रंग से बनाई गई। तो right answer B. Question number forty two, Kangra शैली का प्रमुख चित्रकार कौन है? कांगड़ा शैली का प्रमुख चित्रकार कौन है? तो कांगड़ा शैली का जो प्रमुख चित्रकार है वो नैन सुख। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43, कांगड़ा चित्रकला के संरक्षक की चर्चा कौन से यात्री ने की? तो राइट आंसर डी हो जाएगा, मूरक्राफ्ट ने की थी। क्वेश्चन नंबर 44, मोलाराम किस शैली के कला, किस शैली का कलाकार था? तो मोलाराम जो है ये बसोहली शैली से संबंधित है। दोस्तों यहाँ पे मोलाराम किस शैली के कलाकार है, अगर यहाँ पे गढ़वाल होता तो वो राइट आंसर होता, तो यहाँ पे लेकिन बसोहली शैली राइट किया गया है। क्वेश्चन नंबर 45, गीत गोविंद के चित्र किस शैली में बने? गीत गोविंद के चित्र किस शैली में बने हैं? तो ये बसोहली शैली में बने हैं। और गीत गोविंद के जो चित्र हैं वो किसने बनाए हैं? मनकू ने। बहुत ही फेमस है ये, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46, गुलेर जो है वो गोवर्धन से संबंधित है। कांगड़ा जो है संसार चंद, बसोली जो है अमृतपाल से संबंधित है और नूरपुर जो है जगत सिंह से संबंधित है। तो इस तरह से राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47, चित्रकार नैन सुख और माणक किस परंपरागत चित्र शैली से संबद्ध हैं? तो ये जो है गुलेर शैली के कलाकार हैं, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। Question number Son Kiran, question number 48, Son Kiran या कीट पंख किस लघु चित्र शैली में प्रयुक्त होता है? तो ये बसोहली शैली में प्रयुक्त होता है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49, बसोहली उपशैली की लघु चित्र शैली से संबद्ध है। तो ये पहाड़ी लघु चित्र शैली से संबंधित है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। बसोहली उपशैली जो है ये पहाड़ी शैली के अंतर्गत आती है, तो right answer D. Question number 50, पहाड़ी लघु चित्र शैली की किस उपशैली में भड़कीले रंगों का अधिक प्रयोग किया गया है? तो ये बसोहली शैली में भड़कीले रंगों का अधिक प्रयोग है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। Question number 51, question number 51, इनमें से सही जोड़ा बनाइए।
तो ये जो गुलेर है ये पहाड़ी शैली के अंतर्गत आता है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52, मोलाराम कहाँ का चित्रकार था? देखिए दोस्तों यहाँ पे दिया है मोलाराम जो है ये गढ़वाल से संबंधित है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53, प्रसिद्ध चित्रकार मनकू किस भारतीय चित्रकला शैली से संबंधित है? तो मनकू जो है ये कांगड़ा शैली से संबंधित है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में सुमेल बिठाइए। संसार चंद जो है, संसार चंद ये कांगड़ा शैली से संबंधित है। सावंत सिंह जो है ये बनीठनी, इनके समय में बनीठनी का चित्रण हुआ था। जहांगीर जो है से मंसूर, उनके समय में चित्रकार था। अकबर के समय में बसावन चित्रकार था। क्वेश्चन नंबर 55, अभिकथन ए, कांगड़ा की लघु चित्रकला अत्यधिक निश्चल तथा प्रशांत होने के कारण प्रसिद्ध है, तो ये सही है। कारण आर, क्योंकि यह भारतीय काव्यात्मक रूपकों तथा मुगल लघु चित्रों की सुव्यक्तता पर आधारित है, ये भी सही है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, ए आर दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 56, अभिकथन ए, पहाड़ी लघु चित्रों में गीतात्मक लय पाई जाती है, यह सही है। तर्क आर, क्योंकि चित्रों को पहाड़ों में चित्रित किया गया है, ये गलत है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, ए सही आर गलत है। क्वेश्चन नंबर 57, पहाड़ी चित्रकला पर पुस्तक कई पुस्तकें किसने लिखी? एम एस रंधवा ने पहाड़ी चित्रकला पर कई कई पुस्तकें लिखी हैं, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58, अभिकथन ए, भारतीय लघु चित्र पेंटिंग में राग और रागनियों को पुरुष और महिला के संगीतबद्ध स्वरूपों के रूप में वर्गीकृत किया गया, तो ये सही है। तर्क आर, रागों में पुरुष प्रमुख प्रमुख प्रस्तुत करता रहे हैं और रागिनियों की महिला प्रमुख प्रस्तुत करता रही हैं, तो ये गलत है। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए सही आर गलत, बी ऑप्शन सही है। Question number 59, Kangra painting on love नामक पुस्तक के लेखक कौन है? काफी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, तो इसके लेखक जो है M S Randhawa. Question number 60, Nayan Sukh पहाड़ी चित्रकला के प्रसिद्ध चित्रकार हैं, मुख्य रूप से संबंधित हैं, तो ये नयन सुख पहाड़ी चित्रकला के प्रमुख चित्रकार हैं। मुख्य रूप से ये किससे संबंधित है? ये गुलेर से संबंधित है। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में बताए हैं। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।